एक बार फिर से एक बहुत गर्व होता है कि बिहार के होने के बावजूद एक महिला बन के हमने बिहार का प्रतिनिधित्व किया है, चाहे वो खेल में हो या राजनीति में। जो आधी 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 आबादी का नारा लेकर हम आगे बढ़ते हैं, वो उसमें हमारी महिलाओं की संख्या कहीं कम रह जाती है। इस बात को मैं पूरी तरीके से मानती हूँ और मुझे लगता है सिर्फ इसी वजह से शायद राबड़ी देवी जी के बाद कोई मुख्यमंत्री नहीं बन पाया है बिहार की महिला, लेकिन हमें साथ ही पूरा यकीन है कि आने वाले समय में हम जल्द ही एक महिला मुख्यमंत्री देखेंगे। उन्होंने कहा कि शूटिंग रेंज की कोई व्यवस्था नहीं है तो श्रेयसी जैसी और महिलाएं बच्चे आगे कैसे बढ़ेंगे, और हमने भी उनको पलट के बस इतना बोला कि आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है।
Bihar तक के सभी दर्शकों को अमरदीप का नमस्कार। महिला दिवस का अवसर है और हमारे साथ बिहार की मिट्टी से निकली गोल्डन गर्ल जिन्हें कहा जाता है, जिन्होंने खेल के मैदान में देश का नाम रोशन किया, गोल्ड लेकर के आई और राजनीति की रणनीति में भी, राजनीति की रणभूमि में भी खुद को साबित किया। आज हमारे साथ हैं श्रेयसी सिंह। श्रेयसी सिंह, बहुत बहुत मुबारक आपको महिला दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं।
धन्यवाद। धन्यवाद।
सबसे यंगेस्ट विधायकों में से एक हैं आप और खेल के मैदान से राजनीति का ये सफ़र कैसा दिख रहा है आपको?
जी। um, हमें बेहद खुशी हो रही है कि जमुई की जनता ने हमें चुन के उनकी आवाज़ बनाकर पटना में विधानसभा तक भेजा है और गर्व होता है कि उन लोगों ने इस बार एक बेटी को चुना है। और साथ ही साथ मुझे अभी भी लगता है कि बिहार के सभी जनता और जमुई के भी लोग चाहेंगे कि हम अपने निशानेबाजी का जो करियर है उसको भी साथ ही साथ कंटिन्यू करते रहें। तो डेफिनेटली अभी तो बहुत खुशी हो रही है, बहुत कुछ सीखने को है और बहुत कुछ सीखना भी चाहते हैं। आने वाला समय देखिए।
महिला दिवस का मौका है, बात करेंगे कुछ ऐसे ही मुद्दों पे। आप ऐसे राज्य से आती हैं जहाँ पे खेल और राजनीति दोनों में ही महिलाओं की संख्या देखा जाए तो बेहद कम है। क्या चाहती हैं, इसमें कुछ बदलाव की ज़रूरत है या फिर क्या करने की ज़रूरत है आपके नज़रिए से?
जिस बदलाव की हम बात कर रहे हैं वो बदलाव डेफिनेटली धीरे धीरे आ रहा है। हमने खुद अपने स्पोर्ट्स के करियर में देखा है कि किस तरह हम लोग शुरुआती दौर में कुछ मात्र बारह महिलाएँ ही थी जो ट्रैप स्पर्धा में पार्टिसिपेट करती थी और अब हम लोग करीबन सौ की गिनती में आ गए हैं। तो definitely things are changing slowly and gradually और ये बहुत अच्छी सकारात्मक सोच के साथ महिलाएँ आगे बढ़ रही हैं। वो अपनी हक की लड़ाई लड़ रही हैं, अपनी आवाज़ उठा रही हैं और हमें एक, एक बार फिर से एक बहुत गर्व होता है कि बिहार के होने के बावजूद एक महिला बन के हमने बिहार का प्रतिनिधित्व किया है, चाहे वो खेल में हो या राजनीति में।
आप स्पोर्ट्स के बाद जब चुनाव के मैदान में आई, राजनीति करियर में आई, तो यहाँ पे किस तरह की चुनौती आपको देखने को मिली? उससे क्या अलग थी या फिर ज़्यादा थी या फिर आपके लिए लगभग सामान्य था?
अपनी अपनी चुनौतियाँ हर क्षेत्र में मुझे मिली हैं, चाहे वो स्पोर्ट्स में हो या राजनीति में हो। डेफिनेटली जब मैंने टिकट लिया और अपना नामांकन भरा था और उसके बाद लगभग मेरे पास एक महीने का समय था कैंपेनिंग करने के लिए। तो थोड़ा सा टफ इसलिए था क्योंकि पूरा क्षेत्र घूमना था, एक एक जनप्रतिनिधि के रूप में पूरा क्षेत्र घूमना था, तो फिज़िकली थोड़ा चैलेंजिंग था। अब जो कठिनाई का सामना करना पड़ता है वो ये है कि समय दिन में अभी भी 24 घंटे ही हैं और वही समय लेकर हमें अपने क्षेत्र में भी रहना पड़ता है, पटना में विधानसभा में भी रहना पड़ता है और साथ ही साथ निशानेबाजी की प्रैक्टिस भी करनी पड़ती है। तो ये एक बहुत बड़ी चुनौती साबित हो रही है, लेकिन अभी तक हमने काफ़ी अच्छे तरीके से अपने समय को मैनेज किया है। हमारी एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सशक्त कार्यकर्ता की टीम है भाजपा की और सभी जो शायद किसी दल से नहीं भी जुड़े हुए और हमारे कार्यकर्ता के रूप में जमुई में रहते हैं और उन्होंने कभी भी हमारे क्षेत्र को ये कमी नहीं फील करने दी है कि हम अनुपस्थित हैं तो उनका कोई काम हमारे वजह से रुक जाए या उन्हें कोई असुविधा का सामना करना पड़े।
महिला दिवस के मौके पर अगर बिहार की बात की जाए तो राबड़ी देवी जी का भी नाम आता है।
बिल्कुल।
पहले मुख्यमंत्री वो रही हैं, कि उनके बारे में क्या कहना आपका?
जी। आई थिंक अपने समय में उन्होंने बहुत अच्छे से उनका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा, जो उनका उत्तरदायित्व था, वो उन्होंने अपने समय में अच्छे तरीके से निभाया है। और बिल्कुल सही बात है कि वो बिहार की पहली उप मुख्य महिला उप मुख्यमंत्री थी। लेकिन आज भी देखिए रेणु देवी भी हैं हमारे सरकार में इस बार और वो उप मुख्यमंत्री की भूमिका उसी मजबूती से निभा रही हैं।
अच्छा, आपने कहा रेणु देवी जी के बारे में, तो राबड़ी देवी जी के बाद और कोई दरअसल सीएम के लिए कोई दिखा नहीं अभी तक जो है, तो कहीं ना कहीं कमी क्या जो महिला प्रतिनिधि हैं उनमें है या फिर जानबूझ के महिलाओं को आगे नहीं किया जाता, किस तरह से देखती हैं आप?
मुझे नहीं लगता कि ये दोनों में से कोई भी सवाल सही है। ना तो जो महिला जनप्रतिनिधि है वो किसी से बराबरी में कम है और ना ही उन्हें पीछे करने की कोशिश कर रही है। लेकिन हाँ, जो आधी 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 आबादी का नारा लेकर हम आगे बढ़ते हैं, वो उसमें हमारी महिलाओं की संख्या कहीं कम रह जाती है। इस बात को मैं पूरी तरीके से मानती हूँ और मुझे लगता है सिर्फ इसी वजह से शायद राबड़ी देवी जी के बाद कोई मुख्यमंत्री नहीं बन पाया है बिहार की महिला। लेकिन हमें साथ ही पूरा यकीन है कि आने वाले समय में हम जल्द ही एक महिला मुख्यमंत्री देखेंगे बिहार के लिए भी और भारत के अन्य देशों के लिए, राज्यों के लिए भी।
तो क्या लगता है जो यहाँ के अगर बिहार में जो भी चुनाव होते हैं, अगर जो सिर्फ बिहार की बात करें तो जो महिला कोई भी पार्टी होती है तो टिकट देने में या तो जब तक महिला का पॉलिटिकल बैकग्राउंड ना हो या फिर थोड़ा दबंग वाला ना हो, मतलब साधारण कार्यकर्ता को टिकट देने में कहीं ना कहीं कोताही बरती जाती है बिहार में, क्या मानेंगे?
जैसा हमने कहा, ये तो वही बात हो गई कि slowly and gradually things are definitely changing. अब तो बहुत सी महिलाएँ हैं जो किसी भी अपनी पार्टी की एक मजबूत कार्यकर्ता होने की वजह से उन्हें टिकट मिल रहा है। हम सिर्फ विधानसभा की बात क्यों करेंगे, हम तो आने वाले जिला परिषद और मुखिया के भी चुनाव की बात कर रहे हैं और हम देख रहे हैं कि किस तरह से महिलाएँ आगे बढ़ रही हैं। तो जैसा हमने कहा, वही अपने आप को दोहराते हुए एक बार फिर से यही कहेंगे कि डेफिनेटली महिलाओं की भूमिका राजनीति और खेल में कम रही है, लेकिन समय बदल रहा है, लोगों की सोच बदल रही है और लड़कियां, महिलाएं अपने हक के लिए लड़ रही हैं, जिसके वजह से वो डेफिनेटली ऊपर आ रही हैं।
एक बार फिर आपके ऊपर आएंगे, आपका जो माहौल रहा है स्पोर्ट्स का, स्पोर्ट्स में उस तरह की चुनौतियाँ नहीं होती, बयानबाजी नहीं होती, लेकिन राजनीति में करना पड़ता है। तो कंफर्टेबल आपको क्या लगता है, मतलब स्पोर्ट्स वाला ठीक था या फिर राजनीति में भी आपको कोई उस तरह का दिक्कत नहीं है?
<laughs> I think हमने अपने बचपन से, because माँ पिता दोनों ही पूर्व में सांसद रह चुके हैं, उनकी वजह से पॉलिटिकल लाइफ कैसी होती है और किस तरह से मीडिया के साथ बयानबाजी कहिए या ऑपोजिशन के साथ बयानबाजी कहिए, किस तरह से उसको हैंडल करना चाहिए या टैकल करना चाहिए, बहुत अच्छे तरीके से हमने देखा है और सीखा है और आने वाले समय में सीखेंगे भी। डेफिनेटली जैसा अभी हम बात कर रहे थे, खेल और राजनीति में अपनी अलग-अलग चैलेंजेस होती हैं और कुछ चैलेंजेस का सामना मुझे अभी भी करना पड़ रहा है, चाहे वो खेल में हो या राजनीति में। लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि अगर एक ईमानदारी की सोच के साथ, सेवा भाव के साथ अगर कोई जनप्रतिनिधि आगे बढ़ना चाहता है और सिर्फ अपने काम पे फोकस करके लोगों के मतलब जनहित का जो काम है, विकास का जो काम है, उस पर फोकस करके आगे बढ़ता है, तो ना ऑपोजिशन के पास कुछ रह जाता है कहने के लिए और ना ही मीडिया के पास कोई सवाल रह जाता है।
आपने बयानबाजी की बात की तो बहुत शीर्ष के बीजेपी के नेता हैं, अटल जी हुए हैं या फिर मोदी जी, वो जब सदन में होते हैं तो अपने विरोधियों के ऊपर कुछ ऐसा तंज कसते हैं और बहुत ही एक सुनहरा माहौल हो जाता है, बहुत ही खुशनुमा माहौल हो जाता है। आपका और तेजस्वी जी का भी कुछ ऐसा हुआ था, तो उसको आप कैसे लेती हैं? स्कूल टाइम से आप उनको जानती हैं, उस चीज़ को आप कैसे लेती हैं? काफ़ी लोगों ने सहारा था, सराहा था उस चीज़ को।
Um, हाँ, I mean हम लोग स्कूल में एक साथ थे, बैचमेट्स थे, दिल्ली पब्लिक स्कूल आर के पुरम में हम दोनों पढ़े थे नाइन्थ क्लास तक। एंड I think वो तो अच्छी बात है, वो तो एक हेल्दी माहौल है जो सदन में भी बनता है, लोकसभा में भी बनता है। और uh, हम दोनों ही अपनी अपनी भूमिका निभा रहे थे। हम पक्ष में बैठते हैं तो हम अपना अपना पक्ष रख रहे थे, वो विपक्ष में बैठते हैं तो उनका काम था सरकार के ऊपर uh, मतलब कोई बात कहना और सरकार को डिफेंड करना हमारा काम था। तो ये तो एक हेल्दी रिलेशनशिप है।
लेकिन सुनने वालों ने आपको काफ़ी ज़्यादा सराहा क्योंकि तेजस्वी काफ़ी दिनों से ग्राउंड में काम कर रहे थे, आप आई और तुरंत आपने जवाब देना शुरू कर दिया। एक तरह से माना जा रहा है कि आपने बोलती बंद कर दी उनकी।
नहीं नहीं, ऐसी कोई बोलती बंद करने वाली बात नहीं थी। जैसा मैंने कहा कि वो विपक्ष की भूमिका निभा रहे थे, मैं पक्ष की भूमिका निभा रही थी और बहुत ही हल्का मैटर था ये तो। उन्होंने कहा कि शूटिंग रेंज की कोई व्यवस्था नहीं है तो श्रेयसी जैसी और महिलाएं, बच्चे आगे कैसे बढ़ेंगे। और हमने भी उनको पलट के बस इतना बोला कि आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, हमारे साथ हमारी सरकार है और हमारी बात, और ये सच है कि माननीय खेल मंत्री जो हैं आलोक रंजन जी, उनके साथ हमारी बात हुई है, उन्हें हमें उन उन्होंने हमें पूरा आश्वासन दिया है कि इस बार डेफिनेटली खेल को बढ़ावा दिया जाएगा और साथ ही साथ बिहार में अच्छी शूटिंग रेंज भी खुलेगी।
कई सारे ऐसे लोग हैं बिहार में जो स्पोर्ट्स को लेकर के काम करते हैं। हम लोग भी कभी जाते हैं खबरों पे तो देखते हैं, लेकिन उनको सपोर्ट नहीं मिलता। ग्राउंड में बच्चे तो आते हैं खेलने के लिए, लेकिन उनको वहाँ पे सपोर्ट नहीं मिलता। तो मतलब सिंगर रूरल इलाके में जा कर के इन बच्चों के लिए काम करना, ये कितना अहम होगा और कैसे इस पे आप लोग काम करेंगे आगे?
क्या आप कहना चाह रहे हैं कि कोचेस को आ, मतलब सपोर्ट नहीं मिलता या?
हाँ, कई जगह गांव में ऐसे होता है, छोटे-छोटे जो कोचेस होते हैं वो बच्चों को लेकर के आते हैं, अपने तक तो उसको मजबूत करते हैं, लेकिन सरकार के तरफ से कोई मदद नहीं मिलती और वो क्या है कि वो गांव के ही ग्राउंड में अपने आप को अच्छा करके रह जाता है, उसके आ, आगे का जो रास्ता है वो नहीं खुल पाता।
हम्म। आई थिंक अब तो एथलीट्स के लिए स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों में बहुत सी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं एज कोचेज़। तो अगर एक सीनियर एथलीट रिटायर करके कोच बनना चाहता है तो उसके लिए राज्य और uh, केंद्र सरकार दोनों ही पॉलिसीज़ निकाल चुकी हैं अपनी अपनी। uh, लेकिन फिर भी, और ख़ासकर बिहार की बात करते हैं तो बिहार में स्पोर्ट्स कोचेज़ की कमी है और हर ज़िला में एक डीएसओ होता है, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर, उन लोगों की भी कमी है। लेकिन हमारा मानना है कि एक पॉलिसी चेंज जिस तरह से आप बोल रहे थे वो होना चाहिए और हर पंचायत लेवल पे ये काम हमें करना चाहिए जहाँ पे एक अच्छा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हो और साथ ही साथ उस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स को मैनेज करने के लिए पर्याप्त स्टाफ हो। तो ये सुझाव हमने सरकार के सामने भी रखा है और मुझे लगता है कि अब ये कह देना कि बिल्कुल इसी पाँच साल में ये काम हो जाएगा तो ये ये गलत होगा। इस काम को होने में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन अगर एक सकारात्मक दृष्टिकोण से देखें तो मुझे लगता है कि स्पोर्ट्स में आने डेफिनेटली अब क्योंकि हम हैं और हम खुद काफ़ी एक्टिव हैं, प्रोएक्टिव हैं और पूरी मजबूती के साथ स्पोर्ट्स का पक्ष रखते हैं तो और मांग भी उतनी ही रखते हैं, तो मुझे लगता है कि डेफिनेटली थिंग्स बदलेंगी और चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो या सपोर्ट स्टाफ की की बहाली को बढ़ाया जाए, इन सभी चीज़ों में बदलाव आएगा। पॉलिसी बन रही हैं, कुछ कुछ पॉलिसी सक्सेसफुल होती हैं, कुछ पॉलिसीज़ फेल भी करती हैं, तो ये तो सरकार का काम है कि किस तरह से आगे लेके जाना है। और जैसा हमने कहा, हमने तो यही कह रहे हैं कि हर पंचायत लेवल पे इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ सपोर्ट स्टाफ का होना बहुत ज़रूरी है।
आगे मार्च में आपके लिए बड़ा इवेंट है, इसको लेकर के किस तरह से तैयारी है? क्षेत्र में ज़्यादा ध्यान दे रही हैं या फिर शूटिंग रेंज पे?
um, जैसा हमने कहा, हमको नहीं लगता बिहार का कोई भी आदमी खड़े होके बोलेगा कि मुझे निशानेबाजी छोड़ देनी चाहिए। तो डेफिनेटली अभी आ, हम पटना में रहते हैं क्योंकि सत्र चल रहा है, लेकिन आ, अंत का कुछ समय हमें छोड़ना भी पड़ेगा क्योंकि दिल्ली में वर्ल्ड कप की ट्रेनिंग शुरू हो जाएगी। आ, साथ ही साथ शूटिंग का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि मुझे शूटिंग रेंज पे खड़े होकर बंदूक चलाते रहना है। Physical fitness, mental training, nutrition, इन सभी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है जो हम पटना में भी रह के कर सकते हैं। तो और शूटिंग के लिए सैटरडे संडे का छुट्टी मिलता है तो हम दिल्ली आते हैं प्रैक्टिस करने के लिए और हमें पूरा यकीन है और कि बिहार की जनता का आशीर्वाद हमारे साथ रहेगा और एक बार फिर से बिहार और भारत का नाम रोशन करके दिखाएंगे।
अच्छा, एक बार फिर से आते हैं राजनीति पे। नीतीश जी ने इस बार कहा कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, और जिस तरह से बिहार में बड़ी पार्टी बीजेपी है, क्या लगता है कोई महिला मुख्यमंत्री या यंगेस्ट महिला मुख्यमंत्री उम्मीदवार ऐसा कुछ देखने को मिलेगा हमें?
अभी हम फ्यूचर कैसे बता सकते हैं, तो आप भी नहीं बता सकते, हम भी नहीं बता सकते, लेकिन हमें यकीन है कि सबको अपना अपना काम करते रहना चाहिए। आने वाले समय में कुछ भी हो सकता है।
चलिए, आपको महिला दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो ये थी श्रेयसी जी।